क्या तुमने बच्पन में ये मूवी देखी है जिसका नाम था कालो ये मूवी स्टार्ट होती है रेगिस्तान से जहां पे आसपास में कुछ नहीं है एक रोड है उस पे एक बस जा रही है देन इस बस पे चड़ते हमारे CID के ACP सर एन देन उसके बाद जैसे ही ये बस थोड रस्ते से नहीं जा सकती है और आप इन्हें एक दूसरा रस्ता लेना पड़ेगा जो कि थोड़ा सा खदरनाक है क्योंकि उस रस्ते पर रहती है एक चुडएल जिसका नाम है कालो बट इस बस का ड्राइवर बहुत ज़दा बक्च्प होता है और वह बहुत बहुत कुछ न स्टार्ट कर देता है अब यू माइट भी थिंकिंग कि रचेत भाई इस तुमने कभी यह सोच है कि एक हॉरर मुवी सिपो सिफ रात में शूट हो सकती है और द्रिस नो फ्रिकिंग बे कि कोई सा भी भूत मुझे दिन में डरा सकता है तो मेरे साफ से तो मैं यह मूवी दे देखते हैं मैं फट्टू हूँ मैं एक बहुत बड़ा फट्टू हूँ हो और मुवी को लेकर यू माइट वी थिंकिंग आखिर इतनी पुरारी मुवी का आप इस वीडियो में बात क्यों कर रहे हो क्योंकि फ्यू डियस बैक मैं को पता लगा यह जो मुवी है यह एक रि कुलदारा वोलूगा कभी कुलदारा वोलूगा आई होप यू गैड़ तो कुछ ताइम पहले मैंने अपने इंस्टाग्राम पर इकी स्टोरी डाली थी जहां पर मैंने बताया थे कि लास्ट यह जब में एक हांटेड हाउस में गया था योंकि इंडिया का मोश्वीडियो आउस दा मौगन हाउस लाश्ट यह मैंने वह वीडियो रिकॉर्ड करी थी तब वह वीडियो बनाने में में चाफी ज़्यादा मज़ा आया था और इस यहर मैं को एक और एक जगा पे जाना है जो की काफी ज़्यादा इंट्रस्टिंग हो एंड तब वह स्टोरीस की रिप तो मैं होते हैं या कोई चर्च आपना या कोई आपनल अने सोच है कि पूर सोचको खूर एक हम और so इस प्रेंड नाम पता लगा तो इसके वारे में जानने के लिए मैंने अपने फ्रेंड फ्रेंड फिंग को कॉल किया और इसको इन चीज़ों की काफी जानकारी होती है Okay, the reason मैंने आपको बुलाया है is because there is this place and मैं को बहुत साही लोग बोल रहे इस जगा के बारे में and it's something like खुल रहा या खुल दारा ऐसे करके I know तुम लोग सोच रहे होगा कि मैंने ये काला चस्मा क्यू पहन रखा है इसका आंसा तुम लोग को आगे मेले गा मैं थोड़ दिन पहले ही थोड़ा पढ़ रहा था इसके बारे में दूड़ एजिया की सबसे haunted जगाओ में से एक है मैं उपता नीता कि इंडिया में इसी को जगा है अभी तक मैं को कुछ नी पता अभी तक I don't know anything अरे ये राजस्थान में there was this one village और something to happened yeah वह मैं उतना जाननी पाया मैं पढ़ रहा थे इसके वारे में उसके अंदर था की रातो रात एक पूरा विलेज में कितने लोग उता इता बड़ा सा होता है रातो रात सारे लोग गायब होगे थे और जब वो गायब होगे थे जिस state में विलेज था उसी में छोड़ के चले गए थे तो वो जो विलेज है जैसा जब उस टाइम पे था वैसा ही अभी है तोड़ा तूट फूट गया है लेकिन तुम देख सकते हो और वह पर एक feeling आती है कि लोग यहां से छोड़ के भागे हैं लेकिन काफी लोग पता है निए कि पूरा गाहँ एक साथ गायब हो गया था था बहुत हो बहुत होरिफाइंग जगा है अभी हाँ मैं जब पढ़ रहा था ना मैंने कोई तो पारनॉर्मल इन्वेस्टिगेटर था में को नाम याद नहीं आरा वो यहां पे गया था और थ तोड़े टाइम बाद उसकी डेथ हो गई तो काफी लोग ना उसकी डेथ को कुल्धारा के साथ मतलब आज करने कोशिश करते हैं तो बहुत है कि कुल्धारा इस दर रीजन तो वो यह चीज़ है प्लान कर रहा है जाने कर रहा है आप लोगा स्वागत है रचितरों के एक नहीं वीडियो में मैं सौरी कि यह वीडियो इसनी लेट हो रही है मैं एक्शली इपने सेकेंड चैल में थोड़ा सा काम कर रहा था एंड यह वीडियो बनाने में को काफी टाइम भी लग गया एक्शली अलसो आई जस्स रियलाइज कि पीछे वाला मेरा यह यह टैडी साही नहीं है दो सेकें करना चाहरा हूं क्योंकि बहुत सारे क्रीटर से जगह पे जाते हैं देल भी लाइक ओमाइग डिस तो इसकी स्टोरी क्या है सो जाने से एक दिन पहले मैं इसके वारे मैं सर्च किया और यूटूब तो यह फाइनल हो गया है कि हम लोग कुलधरा जा रहे हैं बद थिंग इस देट कि अभी तक मेरे को इस गाओं का एक्च्वल स्टोरी नहीं पता है तो मैं एक्शली यूटूब स्क्रोल कर रहा था और मैं को यहां पर बहुत सारी वीडियो मिली बट मुसली यह सारा वीड वाले गई होंगे एंड उन्होंने आके लोगों से पूछा होगा इस वलेज के बारे में तो लेस्ट सी अभी तक में कोई सी जानकारी निया इस गाओं की लेकिन देखते हैं कि आखिर इसकी स्टोरी क्या है दूर दूर तक फाइला हुआ को जैसल मेर के रेकजारों में पत्थर उठाकर क्योंकि चुक्य भाई इतने सारे हां पर पत्थर यह पूरे घर पत्थरों से बने हुए हैं बसा हुआ यह गाउ पालिवाल ब्रह्मनों का था बड़े-बड़े दो मंजिला मकान अलग-अलग कमरे चौड़े रास्ते इसकी खुशारी के पताद बहुत पर महाराजा और दीवानों की नजर इंग्सिस गाउं पे टिकी हुई थी रवायत के मताबिक जैसलमेर के राजपूत राजा का दीवान जालिम था उसने पालिवाल ब्रह्मनों को तंग करने के लिए यहां पर यह वो गाड़ी है जो बैल गाड़ी का हाथ मागा और कर दिया सालम सिंग राजा बोलया कि मेनू लड़की को सादी कराऊ सादी कराऊ लड़की को जड़े बोला ब्रोमन बोलया का मैं लड़की की सादी ने करऊ हूँ адम मास्मचली खा रहां यहां मैं लड़की ने जा Wednesday बोली को रहात की इता हूंगा नीदमज राद की उटना बागा रातो रात में चल गया पल मुकामे रिकॉर्ड के मुताबिक 1825 में पालिवाल ब्रहमन रात के अधिरे में अपना सब कुछ छोड़कर हमेशा के लिए कहीं और चले गए आई से में को समझ में आ रहे हैं तो रुखित हएगा सुकने पाइगा डुख पाइगासूख निपाइगा कुंग अधिक है उसकी आत्मा उसकी आत्मा सब्सक्राई वें है कशले में आत्म धुष रहे हैं जात को दिन में आखा आत्मा बटते है रात को बूर देता है I see कुल्दरा के पाली वालों के बारे में कहा जाता है कि वो कहीं दूर जाकर आबाद हो गए और वो यहां पिर कभी नहीं आए कहां पर गई लेकिन वो लोग तो उन्होंने यह बद्दूदी थी कि यह गाउं कभी आबाद नहीं होगा दो सो बरस बाद भी यह गाउं वीरान पड़ा है शकील अख्तर बीबी सी नियूस कुल धरार राजसना I get it मैं को सायस समझ में आगी है इस गाउं की स्टोरी सो स्टोरी ऐसी है कि इस गाउं में ब्रामिन लोग रहते थे और यहां पर कोई तो राजा था और उसको ब्रामिन की एक लड़की पसंद आई उसको उससे साधी करनी थी बड़ ब्रामिन लोगों ने मना कर दिया तो राजा ने बोला कि चलो यह गाउं खाली कर दो तो फिर ब्रामिन लोगों ने ये गाउं उसी रात खाली कर दिया एंड श्राब दे दिया कि कोई भी इस गाउं में दोवारा वस नहीं पाएगा तो इसलिए पिछले 200 साल से अभी तक इस गाउं में कोई नहीं आ पाया एंड गोस्ट का स्टोरी ऐसा है कि यहां पे बुड्डे लोगों की जो मर जाते हैं लोग उनकी आत्मा यहां पे रहती है जब यह लोग रात में गए थे उस टाइम पे गवर्मेंट अलाव करती थी इस गाउं में काइंडा रात में आने के लिए बट ये लोग की investigation के बाद आगे कुछ होता है जिसे अब government अलाव नहीं करती है किसी को भी इस जगा पर जाने के लिए after 6 p.m. जो इनका लीडर है एक तरीके से इस पूरी पैरा नॉर्म इंवेस्टिगेशन टीम का जो गोश्ट हंटिंग ये पूरी टीम है इस वीडियो के आगे तुम्हें बहुत इंपोर्टेंट दिखेगा तो इसको अभी थोड़े अपने दिमाग में रखना विकॉस अभी जो हमने कि रचेत भाई आखिर रात में यह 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 चस्मा कॉल लगाता है रात हो रही है ठीक है एंड तुम्हें भार भी नहीं जाना तो यह काला फैशनेबल चस्मा क्यों लगा के रख्खे हो दा तिंग इस देड़ बॉइस रूइस रूड़ी से लो है तो तुम इस तरीके क जाते हैं तो हम फैशनेबल ग्लासिस को नहीं पहन सकते विकॉस फिर हमें कुछ दिखता नहीं है तो फ्यू डेज बैक मिलेको पता लगा था लेंस काट स्विच के बारे में तो मैं लेंस काट में गया था एंड ट्रस्ट मी यह जो मेरे चस्मा है जो कि मैं बहुत टाइम स जिसमें देख भी सकता हूं और दिखने में भी कूल है और यह लव लेंस काट तुम्हाब फ्री चेक अप भी करा सकते हो अपनी आख बट अमिरको यह लेंस काट स्विच मॉडल सबसे जादा बैस लगे और बहां से मैं इसको चूस किया था था और यह मैंने खरीदा एंड मैं डिस्किप्शन एंड कमेंस सेक्शन में एक लिंक तूँगा जहां पर तुम लोग यह मॉडल्स को चेक आउट कर सकते हो बाग की वीड़ो के आगे बढ़ते हैं सो यह जानने जे पहले मैंने काइंडा इसकी पूरी स्टोरी जान ली है और यह स्टोरी काफी इंट्रेस यह जगा वाइदा वे राजिस्थान के जैशल मेर एरिया में पढ़ती है जैशल मेर के पास कुल्धारा है एंड कुल्धारा से थोड़ा सा दूर कुल्धारा बिलेज है एंड यू डॉन डो डेली टू जैशल मेर होता है अराउंड 800 क्लो मीटर सो यह हम लोग आल्मोस्ट 14-15 घंटे का का ड्राइब करके वहाँ बर जाने वाली है और यह फन नहीं था तो सबसे पहले मैंने करी थोड़ी सी पैकिंग जब मैं पैकिंग कर रहा था तो मेरे दोस डेस्क और क्रियेटिव मोबाइल में गुसे हुए थे राजुस्तार आफ्तर देट मैं वैंड ये पूरी driving जो है मेरे बड़े भाई ने करी तो thank you so much भाई मैं 14 घंटे मैं तो drive नहीं कर सकता यार so हमारी गारी निगल जाती है इस जर्णी पे पहले रात होती है उसके बाद जब मैं देखता हूँ तब थोड़ा सा सुबह होने लगता है बीच बीच में हमें गाड़ी रोकनी पड़ रही थी और बहाँ पर मेरे को ये दो बच्चे देखे थे इनको मेरे भाई ने चॉकलिश दी फिर ये बच्चे भाई टारजन दा बंडर कार बनने लगे ये पेड़ पे चड़ रहे थे और इसको देखकर में को अपने बच्पन लाइक ये जित्ती भी तो में बिल्डिंग दिख रही है ये सारी की सारी सिमलर दिख रही होंगी और ये कहते हैं मैं फाइली अपने होटल के पास पहुंच जाता हूं तो इसके बाद जब मैं अपने होटल के अंदर गुसा तो मिरे को पता लगा कि ओ माई गॉड ये तो लुटूर कर रहा था तबी मिरे को याद आता है ओ शिट अम मिरे को याद आया कि है कैसी वाइव दे रहा है मुझे सब के बाद हम उसरा थोड़ा सा रेस करते हैं को ना खाते है और इसकी रूप पर जाते हैं इस सब के बाद नेक्स ने लोग जाते हैं कुल दरावीलेज यहां पर हमें कुछ नहीं दिख रहा बस ऐसा ही एरिया है एक्षिल यह पूरा लाइक सुनसान सा एरिया है कोई भी विल्डिंग नहीं है यहापर और यह खुदा हुआ डला है पूरा इस तुम देखोगे न तो यहां वेसे पत्थर ही पत्तर है और जैसी हम इसके आगे करते हैं कि वह कैसा है एंड यह है कि अफ यू सी हम जहां पर जारे है ना हमारे आज पास कुछ भी नहीं होता है और मैंने फर्स्टाइम वह विंड मील देखे जो विंड मील नहीं है हम जी टीए फाइब में देखते हैं और किते सुन्दर थे मैं बच्चों जैसे हो रहा लगोती है तो अचानक से हमारे कार के पास ना एक भाइक आ जाती है मैं अचलिए डर जाता हूं कि मेरे को किटनेप करेगा एंड क्या इससाइन है कि मैं एक हांटर बिलेस में जा रहा हूं बब्ट गैस वाड़ गाई ये लोग अपना होटल प्रमोट करे थे और रवार अ रोकते हैं चलती गाड़ी में और तो में वोटल में इन्वाइट करते हैं पिर नहीं तुम्हारे साथ क्या किया खराब लग लग रहा था मिने को क्युक्ति बार वर वो कार के पास आ रहे थे पिर भी भाई वो माणनी रहे तो या इस वीडियो देख रहे हो तो आप जैशल मेर लेकिन मैं कभी-ज़वी डर जा रहा था जब यह वाइक सारी ठीक है क्योंकि वह आचानक से आजाती है बड़े थोड़ा दिर आगे चलने के वाद जब हमें कुछ नहीं दिख रहा था तभी हमें बड़ा-बड़ा सा खुलदा खुलदारा के पास है अधर साइड है खुलदारा विलेज ठीक है वो उसका गेट है यहां पर इसका इसको क्या मुझा है इसलिए में रुका यहां बरना एक्षली भूथ वगरा कुछ तो लिख रख रख तो यहां पर लिख रहा है बूथ नहीं चुडएल बूथ और हात बने होगे हैं अधर साइड है यहां भी लिख रहना नहीं वह बच्के रहना ऐसे लिखना चाहता है लेकिन लिखनी पाया पूरा लाला यहां पूरा लाला अचार जैसे खून से लिखने की पर तमाख लाग रहा है अजा देबको नाया थे जगई से आपर इसके अंदर एक एक दिखाता है यहां दूर दूर से यहां दिखा इस तरीके का एंड मैं रुग गया डोन नो हम लोग के एंट्री मिलेगी नहीं मिलेगी अभी बट मैं एक्साइटिड हूँ कोई भी आसपास में कोई भी नहीं है इसके आस-पास है तो अब अपर दिखा पर कम गये ऊगूष मैं यह थोड़े चंद पैसो के लिए यह तो अब हम इस व्यसके काफी पास थे तो हमारी गाड़ी जाती है इस विलेज के अंदर यहां पर हमें एंट्री करानी बढ़ दिया अपनी तो हमने अपनी एंट्री कराई एंड इस गेट से गाउं थोड़ा और अंदर है तुम्हें लगेगा कि यह गेट से गाउं स्टार्ट हो जाता है बट ऐसा नहीं है इस गेट के आगे छह सास्टो मीटर के बाद एक्शली ग खुलत्रा बलेज ओके फाईली गाई तो अवी हम लोग आ चुके है इस गाउं में और में कुछ नहीं दिख रहा यहां पर मुझे सिर्प टूटे मकान दिख रहे हैं यह देखो तो मैं उदर साइड एक घर देख ज़गी पूरा तोटा हूए है और साइड वी सारे के सारे करेंगे तुम्हारों करेंगे एवेंट करेंगे आजाओ बूद एंवस में मजाक कर रहा था और वो टिकेट वाले अंकर बोलते है कि मला वो सरकाश्टिक भी में बोलते है कि रात में अगर तुम यहां पर रुके ना और अगर कोई कुत्ता भी थोड़ा सभी भॉग दिया तो उसी में तुमारा मूध निकल जाएगा तो मुला वो यह कहना चाहरे थे यह एक्षली में हॉंटेट है सायद अंड मुझे को मजाक नी बनाना चाहिए तो आम सौरी उसके लिए पहले ना एक्षली सारे के सारे घर न इन से बनते थे एक्षल जैसा हमारा माइनक्राफ् देखने के बाद हम थोड़ी एक बड़ी जगा पे जहां पर जो घर थे वह पर्फेक्ट पोजिशन में थे एंड यहां पर ना कैफिटेरियस बगेरा भी खोले गए थे वाट वो अभी बंद है इसका आंसर मैं तुम्हें आगे बताऊंगा तो यहां पर यह जो घर बिल्कु चिच्चा यह आना इधर साय तो इसमें रात में आप आओगे इस पूरे गाओं में अकेले इसमें तुम्हें डरा दिया एसे बोल के लिए मैंने रियल लाइप में देखे है यह पहली बार ओ पीछे जा रहे हैं कोई नहीं बैट मैं बन जाएंगे हैं इन घरों के अंदर यह जो चोटे चोटे रूम से हैं इनमें बहुत सारे चमकादट रहते हैं हमने इसको एक्स्प्लोर किया उपर सी यह गाओं काफी एक्साइटिंग लग रहा था एंड उसी से ना मेरे मन में कोशन आया कि अगर यह गाओं पूरा खाली कर दिया गया है यह पूरे के पूरे घर जो है पत्थरों से बने है तो आखिर यह पत्थर को कोई उठा के क्यों नहीं ले जाता एंड इफ यह कोशन तुम्हारे मन में भी आया है तो इसका आंसर भी तुम्हें मिलने वाला है तो जब हम दोड़ा से इसको एक्स्प्लोर कर रहे थे तब ही हाँ पर एक बोच्पन अंकल मिले तो अंकल रिकॉर्ड नहीं कराना चाहते थे अपने को और उन्होंने बोला कि बिदाउट कैमरा वो बात कर सकते हैं तो हम उनके पास गए और बहाँ पर हमें एक गाइड मिल जिसको इस एरिया की पूरी जानकारी है और उसका पूरा बच्पन यहीं पर वीता है और उसने मेरे से हाँ बोल दिया उनको रिकॉर्ड करने के लिए जब मैंने उनसे थोड़ी से बात करी तो उन्होंने यह चीज़ बोली तो नोने ना एक गौरब के वारे में बात करी जो कि यहां पर आया था और जब वो यहां से गया तो उसके केमरे खराब हो गए थे और उसकी मौत हो गई थी तो इस दुनिया में नहीं है और काफी लोग उनकी जो मौत है वो इस विलेज से कनेक करते हैं क्योंकि वो यहां पर आये थे और उनके बाद उनकी वाष्ट्रूम के अंदर दैथ हो गई थी तो यह बहुत बड़ी एक थियोरी है और अभी तक कंफर्म नहीं है कि ट्रू की नहीं बट यह वो पैरानॉर्म इंवेस्टिगेटर थे और ने बहुत सारे गोस्ट हंटिंग में कुछ और स्टोरी बताई इस विलेज के बारे में तो सबसे पहले चीज होती है कि इस विलेज की स्टोरी क्या है भाई आइस का नाम कुल्दारा एक बसा था ठीक है यानि पंडित पालीवर्ड ग्रामणों ने जैसलमेर के आज पास में 200 साल पहले एक चौरा सी गाउं पालिवार ब्रामनों का कुलधारा तो गायड होया ने एक्जेक्ट्ली सेम वही स्टोरी बताई जो कि हमने वीडियो में देखी थी एक राजा होता है उसका एक लड़की पसंद आ जाती है उस लड़की कावन वाले साधीदी से तो वो वऑजे से सारे वालो वालों को गाओ चोड़ना पड़ता है और फिर वह लोग शुराब दे जाते हैं कि अगर हम इस गाउं में नहीं रह पाए तो कोई भी इस गाउं में नहीं रह पाएगा वारे मन में आ रहा होगा क्या कुछ लोगों ने रहने की हैं क्या NICK यहां से लेखे से बड़ा विलीज कुल दाना था कि देखा जाए तो इसमें कोई रूक नहीं सकता है वैसे लोगों ने बहुत कोशिज की रूकने की रहा है यहां पर किसी ने हमारे जैसे गाउम वालों जने लोगों ने आस पास गाउने उनके साथ प्रोब्लम हुई थी किस किसी के बच्चों के साथ किसी के बुजरुगों के साथ तो आज से 200 साल से विरान पड़ा है आफ्टर दिस मैंने गाइड से एक और कोशन पूछा जो की था आखिर भाया यहां के घोष्ट कौन है यहां पर जो भूत है वो कौन है यह था उनका रिपलाए वैसे देखा जाए तो इनके जो पूर्वे से पालीवार ब्रावनों के उनकी जैसे पास में एक समसान भूमी ब बनाते थे उनकी आत्मा कुल्दारा में विलेज के अंदर भटकती रहती इसलिए कुल्दारा में देखो 630 के बाद किसी को अलाओ नहीं इसके बाद मिने दमाग में बही कोशन बापस आया जो की हम समने सोचा था यहां पर जितने भी रॉक है इनको हम उठाकर क्यों नहीं हुआ है जो पत्थर थे पब्लिक यहां से उठाकर अपना घर बनाने की कोशिस की थी किसी के बच्चों के साथ बुझरुकों के साथ नहीं पत्थर कुल्दारा के वापिस डाल दिये इनके उपर एक पिक्चर बनी है कालो अभी जता इस एडी वाला भूतों वाली इस कालो यह सारा स्टोडी के बाद जब भाहिया हमें एक दूसरी जगा पे ले जा रहे थे ताभी मैंने भाहिया से चुपके से कैमरा को साइड करकर एक कोशिन बूचा अभी मैंने रिकॉर्डिंग बनी बट में को बता हूँ नहीं कोशिस तो करी उनसे पूछने की यह असली है ग वो घर जिसमें वो लड़की रहती थी जो लड़की उस आत्मी को चाहिए थी तो अभी जिस घर में मैं आया हूँ ना तो यह है इस पूरे गाउन का सबसे मैं घर अड़ यह मुखिया का घर था और तो इसको अभी हर साल ना इस पे यह पैंट किया जाता है गोवर से इसको अच्छे से रखा जाता है जिससे और टाइम तक बना रहे है कि अभी तक पूरा नहीं तो इसको अभी पूरा डेकोरेट करते रहते हैं यह यह उस गाउं के प्रदान का घर था जो मैं मुखिया था उनका यह घर वार से काफी जादा सुन्दर था लाइक लाइक बहुत कितने सारे दर वी ऊपर वी यह उपर वी यह उपर वी एक बैट मैं अच्छा यह चोटा दरवा जाने जोपिया पड़ा पड़ा था पहले है यह क्या स्केरी है बाई पुरा अंदर चमकादर चमकादर है तो अभी हम लोग ना इस वाले कम्रे में आई है और यह एक्छली म इतने चमकादर है यह जादा वाई यह उपर सबसे सकेरी चीज़ पता कि है यहां पर किसी का नाम लिख जाओ और वो करस हो जाए किसी को तो मैं बही तो मैं यहां पर लोग बेसिकली अपना एक अंशोड के जाए हैं आपने नाम मुझे किसी इसे नफरत हो और मैं उसका य इस किचन के अंदर भी काफो ही जाता चमकादर थे बट इस रूम में बहुत सारे लोगों ने अलग अलग नेम्स लिख रखे थे और यह मोस्ली यह मैं घर में जादा था इसका रीजन क्या था कि बहुत साई लोगों ने इसकी उपर नेम लिख रखे हैं सम पीपल से कि यह मेवी डार्क मैजिक के लिए था है या सब जो यहां पर आई तो उन्होंने अपना नाम लिखा बट मैं डर रहा था मैंने अपना यह वारी जाता है उस टनल के अंदर और वो टनल सबसे सकेरी है अब को दिख रहा है बहीं सबसे बड़ा बैडरूम मास्टर बैडरूम रासाप है इस रूम में वह भूमा है वह बहां पर रिंग चुगा यह भाई अभी यहां में गई ते फ्रिक अधर अधर अंदर यह यह वहाई इसी में वह गया था रूम जी और क्याव हो इतनी हिमत कैसे कि को यह इसमें क्यों जायेगा लिकें अरे लोग बनाते है ना नहीं बट वर गॉर्भ इन दर क्यों गयाता वह अध़ा वह सब सब्सक्न अधी वह गॉर्व देख हुए इसमें अधर वी ने है त वह पॉपलर हो था वह परनॉर्मल रिसर्चर था विदेस में नाम सुनाए मैंने तो उसने ऐसा चीज़े करी हैं भी मैंनी इसमें जा सकता पॉर रियल इसमें कोई भी नहीं जा सकता है नेक सी जगह है इस गुफा में गया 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 से मदला अब रच्छी डलके नहीं सीडी आफ्टर देस हम इस गाउं के थोड़ा और दूर गए ते जहां पर एक वाउली थी यह वाउली थोड़ा अंदर जगहां पर है रात मेरे सबसे बहुत स्केरी लगेगी तो अभी हम लोग आई है इस फाइनल जगह पर एंड यह मैंने वीडियो में देखा था काफी हॉंट लग रही थी है यह है इसके अंधर जाने यह थे बाउडियोंग के ते से लुकित हैं आपके वाउर है ते जरते हैं दुरस्पटेरуйте GUYाय से दूर ग houdes plane recon लिए दल तो यहां पहुत अच्छे से भना घ्राए आप सब्सक्राइब हें पॉरा पानी बनाता ता है इस के इसमें यह बहुत अच्छे से से बप होगा एंद इसमें लोग पानी पीदें ता हEMA के लिए हए वह एक चीज तो है पुराने जमाने के हिसाब से यह गाओं काफी डैबलब था काफी अच्छी हाँ काफी अच्छी फैसलिटीज थी इस गाओं में तो फुल लगजरी वाला वो लग रहा है पानी आनी पीने के लिए तब इसकी वाज़ा हमने पूरा ट्रेवल खतम कर लिया था दो कोशन पूछे हम से सबसे पहला कोशन ता कि क्या में जगां पर रात मैं आ चाता हूं कि वह कुछ कोशिट कर सकते हैं जिसमें रात में आपाऊं बट पॉइंड की उनको यहां वे रात में नी आना था वो नहीं आए सिम में को आना है तो मैंने शीच इस के लिए उनसे होती है उनको उस तरीके का रहना चाहिए मैं कभी वी किसी जगा को भंग नहीं करना चाहिए मैं अल्रेडी भंग कर चुका था एड उसका रीजन तो मैं आगे दिखेगा क्योंकि जब मैं अपने होटेल पे बापिस गया रात में जब मैं च्छत से नीचे आ रहा था तो फॉ पकड लिया पकड लिया अभी बंद वारा कुछ तो सेन आभाई यह दिखो ने जज़ा जारों मा वाले बंद हो रहे हैं भाई sorry जो भी मैंने बोला मेरी गल्ती थी मुझे माफ कर दो अगर अभी कोई हुआ तो मैं ऐसी की तैसी करते हुआ है यह जो हो रहा था यह क्या था बट आयो वाट यह भूथ मेरा पीछे क्यों कर रहा इट वस बेरी पनी एंड फॉर सम्रेजन ना यह चीज मेरे साथ एक्शली में हो रही थी हां पर कुछ नकली नहीं है तो यह खु किया था एंड बो जगा जब हमने एक्स्प्लोर करी तब हम पहां के एक फोर्ट में गए थे एंड जैसल मेर में को बड़ा है बहुत सुंदर था जहां से भाई पूरा जैसल मेर दिख रहा था था लिक लुक अट दिस एंड जब हम वो हंड़ीड ब्लेस से बापिस आरी थ लेकिन मैं अपने दोस्तों के साथ थोड़ा सा इंजॉय किया विकास बो जगा बहुत निगेटिव फिलिंग वाली थी एंड में को थोड़ा सा इंजॉय करना था मैं अपने दोस्कों कंदे भी बिठाया एंड उडने लगा यह मुस्से क्रियेटिव बोल रहा था कि इसको रहा है मैंने उट रंट किया है कि इनने वाला है कि अभी इसको हुए अल्मोस्त दस दिन हो गए हैं और जाना है कि आफ्टर देर्ट क्या हुआ तो कुछ चीज़ें होई है कभी-कभी मेरे को नाइट मेर्स आते हैं और यह सेम चीज मेरे फ्रेंड डैस के साथ हो रही है हम लोग कुछ दिन पहले कुल्दा रहा गए थे और उधर पर हमने काफी की कीपी चीज़े सुनी की उधर से एक पहले भी बंदा जा शुक है तो उसका थोड़ा करते हैं लोग करते हैं कि उस इंसिजेंट का भी इडर से कुछ लेना दे रहे हैं और साथ में मैं जब उधर आपल घा था तब भी गाई ने मेरे को बहुत डरा दिया था अज़ें वापस आयना मेरे को स्लीप पार्लिश सुए थे करते हैं मैं जब आपने अपने अंकुल को गाल किया एंड उसका उपीनियन ये था सुरी मैं इतने अंदेरे में रिकॉर्ड कर रहा हूं इट इस नोट नेसेसरी कि मैं ऐसे और हॉरर बना रहा हूं बट यह कुल्धारा से वापस आनी के बाद ऐसस तो मैंने कुछ नोटिस नहीं गया था बट आइग्यस काइड़ मैं को ऐसा फील हो रहा है जैसे मेरे साथ बैड लग है जो कि शायद हो सकता है उससे रिलेटेट कुछ हो बट मैं इन चीजों मैं बिलीव नहीं करता है बट एस सच मेरे साथ कुछ नहीं हुआ है एंड अगर हम महारात को रुपते तो जरूर होता है तो यह यह सब के उपीनियन थे अव मेरे उपीनियन के उबर बा इसलिए मैं गया लें मी नो इफ तुमारा कोई एक्सपिरियंस रहे है इस जगा को लेकर क्योंकि मैं इस वीडियो के कमेंट्स पढ़ूंगा अगर तुम इस जगा पर कभी भी गई हो तो तुम अपना एक्सपिरियंस शेयर करोगे और मैं उसको पढ़ूंगा तो मजे लेकर रहा हूं और यह देसे पर इस वीडियो आप लिए नेक्स वीडियो प्लीस शब्सक्राइब लाइक प्लीस टेक केर और यह यह इंस्ट्राग्राम फॉलो कर सकते हो तुमारे पास और नए प्लेसे से या कोई तगड़ा वीडियो आईडिया है तो मुझे शेयर करना यह मेरा स्ट्रीमिंग चैनल है तो मेरे गेमिंग वीडियो और फणी रियक्शन सब्सक्राइब मेरे सेकेंड चैनल रेच पर देख सकते हो और सब्सक्राइब लेंगे तो मैं इस तरीकी के बहुत सारी ग्लास इस बिलेंगे शो सम्लब गाइस उनको वाइए फॉर्मिली इ इसे घूम रहो तो तो यह फोटोस देंगे तो डरनी जाएगा यह पूरा मौल नहीं तो सामने नाज दूंगा आँ